जातलोगी एज के साथ साथ एनरजी कम होती है, आपकी बढ़ेगी तो अब ये कैसे होगा, नमबर वान, बॉडी तो अपनी बॉडी का ध्यान रखना है As simple as it may sound बॉडी को strong बनाओ कितने हैं जो एक्चुल में अपनी बॉडी के ऊपर डेली एक घंटा काम करते हैं, अच्छे तरीके से महला बॉडी चीखने लग जाती है, कहती है कि नहीं बस करो, बहुत हुआ चाहिए वो योगा हो, चाहिए जिम हो, चाहिए यह हो, वो हो एक्चुल में स्वेट निकलता है, बॉडी में से बहुत कम, करते भी होंगे तो मुझे पता है क्या करते होंगे, तोड़ा बैल कर लीइ, आज तो बहुत हो याज तो अब जड़ा खा लेते हैं इतनी सी बैल करनी नहीं है वहाँ पर वॉक कर रहे हूं देखा है मैं ऐसे लोग मैं कह रहा हूं बॉडी पर काम करने का मतलब क्या समझ आ रहा है डेफिनेशन समझ आ रही है पसीने आने चाहिए यू मस् स्वoter इतना एक्सराईज करना है डेली तबी आपकी बॉडी फिट रहेगी वोडी इसी के लिए बनिए है पड़े रहने के लिए नहीं बनिए है सिर्फ नाम के लिए exercise नहीं करनी है नाम के लिए work out नहीं करना है एक्शुल में करना है तो अब यह बात theoretically तो उमको समझ आती है practically हम क्यों नहीं कर पाते हैं कभी पूछा है अपने आपसे अरे क्या भखवास बात है यह लोगों के पास में time नहीं है यह excuse है never get into this excuse mode दिन में 24 गंटे होते हैं मैं क्या कह रहा हूं कि दिन में 24 में से 20 गंटे करो 24 गंटे में से एक गंटा percentage वाइस कितना हुआ hardly 4% एक गंटा तो अपने उपर लगाना बनता है ना अपनी body के उपर और time नहीं है तो time हमारा जा रहा है तो कहां जा रहा है अगर body आपकी fit नहीं रही कुछ अचीव कर भी लिए वो किस काम का है आप कहते हो time नहीं है किस में time जा रहा है पैसा कमाने में जा रहा है अच्छा ठीक है पैसा तो आपने कमा लिया body की watch लगी हुई है कमा किसके लिए रहे ऐसा आदमी ना खुद के लिए काम का है ना अपनी family के लिए काम का है बलकि एक liability है कड़ भी तो नहीं लग रहे मेरी बात है सुने है अच है अगर आप कहते हो कि मैं अपने बच्चों में busy हूँ तो वो मा जो खुद का ध्यान नहीं रख सकती हो बच्चों का क्या रखेगी पहले आपको खुद का ध्यान रखना है तब आप बच्चों का रख सकते हो तो इस excuse में कभी मत पढ़ो ये देख लो ये एक excuse है time नहीं है खत्म दी है अब कोई motivation काम नहीं आएगा अब रुप जो रुप जो समझो कि ऐसा क्यों होता है कि हम रुप जाते हैं क्यों देखो ध्यान से समझो because पड़े रहने में कुछ ना करने में एक है लो आलसी बने रहने में एक मज़ा है आलस में मज़ा है सुबह बारा बजे उटने में मज़ा है या ची बजे उटने में मज़ा है बारा बजे उटने में मज़ा है कुछ करना ना पड़े किसी को वरक आउट करते देखते रहो मलब अराम से बैठे रहो मानलो आपकी बैलकनी से कुछ नजर आता है पार्क में लोग बैठे हैं, उलता सीता कुछ कर रहे हैं, बैठे बैठे देखते रहो, मज़ा है, खुद करो के तो सजा है, तो आपकी जो ब्रेन की सेटिंग है ना, इसको चेंज करना पड़ेगा, अभी तीन पिलर में से हम पहल या आपको अंदर ये अंदर खोकला कर देता है, बिल्कुल ऐसा है, जैसे कोई गाड़ी चलने के लिए बनी है, उसको आप उठा करके गराज में रख दो, उपर से पानी, बारेशे, जंग लग जाएगा, सड़ जाएगी पड़े-पड़े, तो अब आपको क्या करना होग अभी आपको मज़ा आ रहा है कुछ ना करने में, अगर आपको कुछ करने में मज़ा आने लग गया, उसमें भी मज़ा है, ये वो लोग समझ सकते हैं, जो एक्चुल में वकाउट करते हैं, बताना मैं सही कह रहा हैं, गलत कह रहा हूँ, कि जब, जैसे कितने हैं जो जिम क करते हैं ज़क्र और लेकिन उसान मज़ा है या नहीं हम्हिए यह दूजी नहीं को और मज़े की बात पाता है क्या है? ब्रेन को पता नहीं है कि क्या सही है क्या गलत है आप जैसे ब्रेन को समझाने लग जो अगर बिल्कुल एक छोटे बच्चे के ऐसा है बच्चे को जिस सांचे में ढाल दिया वैसे ही डलता चला जाएगा ब्रेन को अगर आपने यह बोलना शुरू कर दिया तो ब्रेन मान लेगी ब्रेन उसी तरह के चीमिंकल रिलीस करेगी कि अब आप नहीं कर सकते बट अगर ब्रेन को आपने एक दो अफ़ते तक जूट बोला ब्रेन को आपने बड़े प्यार से बेखू बनाया लड़ना नहीं है ब्रेन से ब्रेन को बड़े प्यार से बोला कि देख बिटा ये जो पड़ा हुआ है न तो इसमें कुछ नहीं है सोच तो वहाँ जाएगा तिरको कुछ sweet pain मिलेगा उसके बाद में body make strength होगी जब strength होगी तो चल भी रहा होगा तो उसमें एक मज़ा होगा तो if you start calling it sweet pain जैसे sweets के लिए हमारी brain crave करती है तो दीर दीर आप दिखोगे इस sweet pain के लिए brain crave करने लग जाएगे जिस दिन आपको नहीं मिलेगा आपको लगया कुछ missing है आपको लगया याद मजा नहीं आया कुछ किया नहीं है दिन बेकार हो गया आज का अगर ऐसी आपकी habit बन गई तो क्या होगा अब आप नहीं भी चाहोगे तो आपको workout करना ही पड़ेगा बागी सारे excuses खतम हो जाएगे टाइम अपने आप निकल जाएगा आप क्या गरबद करते हो आप बाडी और माइंड को अलग-अलग समझते हो यह अलग-अलग नहीं है जो बाडी फिट होती है तो माइंड अपने आपी पिस्पूल हो जाता है देखो जब भी हम काम करते हैं अपनी बाडी पर Do you want to know that or not? Bad pain अब इसमें एक और मज़िदार बात आपको बताता हूँ कि हमारी जो bodies है वो हर moment में change हो रही है daily change हो रही है तो आज अगर आप कुछ exercise करोगे उसका pain आ रहा है मानलो इस जगे पे आप कल करोगे कहीं और आने लग जाएगा मतलो वो part up खुल गया है तो आपको पता लगे है मैं थोड़ा सा deeper जा रहा हूँ अगर आप daily एक exercise कर रहे हो daily वहीं पे pain आ रहा है जहां पर एक साल पहले आ रहा था इसका मतला आप next level पर गए ही नहीं हो आप वहीं गूम रहे हो गोल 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 जीसे कचर होता है गोल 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 ग किसी भी पोस को hold करोगे for at least a minute और minute hold करने का मतलब क्या है जब आप करोगे तो आपको समझ आएगा simple हाथ उपर करके खड़े हो जाना कभी एक minute के लिए आपको पता लगेगा hold कहते किसे है मतलब simple कह रहा हूं मैं कोई complicated आसन नहीं कर रहा है ना जी शुरू करो यहां से भी जाओ के जैसे भार एक उपर हाथ करके stretch तो करना चाहिए ना बैठे हो एक गहंटे तक तो बस हाथ उपर करके खड़े हो जाना अराम से stretch करके एक minute काउंट करना आपको पता लगेगा what is this one minute कभी-कभी क्या होगा आपको बहुत अच्छा फील होने लग जाएगा यह करने की वज़े से exercise करने की वज़े से कभी-कभी बहुत ही बुरा फील हो रहा होगा exercise करने का मन नहीं कर रहा होगा चाहे मन कर रहा है चाहे बहुत अच्छा लग रहा है करना है तो करना है प्रॉपर्ली फ्लो कर रही होती है ऐसी एनर्जी होगी कि आप कहोगे कि हूँ क्या रहा है सुबह उठोगे एकदम एनर्जी से भरे होगे हो पूरे दिन एनर्जी से भरे होगे हो मनलों कुछ कमाल की है अंदर एक फीलिंग हो रही है तो इस feeling की वैसे खुश नहीं होना है समझ गया है खुश नहीं होना है फस जाओगे बुरे तरीके से योगि इस feeling से अगर आप खुश हुए तो हो सकता है अगले दिन ये feeling ना हो फिर आप उसको करना छोड़ दोगे तो चाहे कैसी भी feeling हो रही है अगर आप इस तरह से चले जिस तरह से मैं बात कर रहा हूँ तो दो-तीन साल में क्या होगा कि आपने अच्छी feelings को भी छोड़ते गए बुरी को भी छोड़ते चले गए अपनी practice पे focus किया सिर्फ और सिर्फ practice तो धीरे धीरे क्या होगा stretch deeper होता चला जाएगा muscles अंदर से strong होती चली जाएगी energy भड़ती चली जाएगी और तब भी आप energy को नहीं पकड़ोगे अपनी practice पे focus करोगे तो आपकी body कमाल की बनती चली जाएगी अपनी जाएगी